ठीक है बेटा, तो अब हम स्टार्ट करने जा रहे हैं फैमिली ether. इसके बाद ईस्टर रह जाएगा, पहले ether कर लेते हैं, देन ईस्टर की तरफ जाएंगे। ether का जनरल फार्मूला आर ओ आर। सबसे पहले इसकी डेफिनेशन देख लेते हैं। The alkyl derivatives of alcohols are known as ether. Ether को आप अल्काइल डेरिवेटिव ऑफ अल्कोहल कह सकते हो। समझा देता हूं कैसे। देखो अल्कोहल क्या होता है हमारे पास, अल्कोहल होता है आर ओ एच। अगर मैं किसी तरीके से इसके इस एच को रिप्लेस करके इधर अल्काइल लगा दूं तो ये ether बन जाएगा, इसलिए इसको कहते हैं alkyl derivative of ether, sorry alcohol. जैसे कि अगर मेरे पास फॉर एग्जांपल मिथाइल अल्कोहल है और मैं मिथाइल अल्कोहल के एच को हटाकर वहां पे एक और मिथाइल फॉर एग्जांपल जोड़ दूं तो that will be dimethyl ether. ठीक है, इसके अलावा इसकी एक और डेफिनेशन भी है, और दूसरी डेफिनेशन क्या बनती है इसकी जरा देख लीजिए। The dialkyl derivatives of water are known as ether. तो डाई अल्काइल डेरिवेटिव्स जो हैं वो आपके पास ether कहलाते हैं। आ, क्या मतलब है इस बात का, अब इसको भी एग्जाम्पल के जरिए समझते हैं। देखिए, अच्छा एक बात तो अब तक आप लोगों को समझ में आ गई होगी कि जब भी डेरिवेटिव बनता है तो डेरिवेटिव बनते वक्त हाइड्रोजन रिप्लेस होता है और उसकी जगह कोई और चीज लगती है जिसका डेरिवेटिव बना रहे हैं। तो ऑक्सीजन यही रहने दीजिए और दोनों तरफ के हाइड्रोजन को हटाकर अल्काइल लगा दीजिए।
तो इस तरीके से आपके पास ये di alkyl derivative of water भी कहला सकता है। जैसे अगर आपके पास वाटर है और दोनों तरफ वाटर को हटाकर मैं फॉर एग्जांपल इथाइल ऐड कर दूं तो that can be referred as diethyl ether. Clear हो गई ये वाली बात?
Yes sir.
ठीक है। अच्छा, अब देखो ईथर्स जो होते हैं आपके पास, ethers are of two types. Ethers दो तरह के होते हैं, कौन कौन से? Number one symmetric ethers and number two asymmetric ethers. अच्छा, सिमेट्रिक ईथर्स आर ओ आर इनका जनरल फार्मूला और एसिमेट्रिक ईथर्स का general formula R O R dash. R means alkyl, dash means इससे अलग है। अच्छा, अब एग्जाम्पल्स, ये आ गया आपके पास एक सिमेट्रिक ether dimethyl ether, ये आ गया आपके पास एक सिमेट्रिक ether diethyl ether, ये आ गया आपके पास एक सिमेट्रिक ether di propyl ether. अब एसिमेट्रिक की तरफ आइए, C H three O C two H five, इसी तरीके से C two H five O C three H seven. अच्छा, इधर सी एच थ्री मत लिख देना कोई कि सर ये अलग हो गया, अलग नहीं हुआ भाई, वो एक ही रहेगा। कान इधर से पकड़ो या इधर से पकड़ो, पकड़ तो कान ही रहे हो ना। C three H seven O C five H eleven, ठीक है। तो एसिमेट्रिक ether और सिमेट्रिकल ether ये वैसे ही है जैसे आपको कीटोन में बताया था ना, सिमेट्रिक कीटोन और एसिमेट्रिक कीटोन्स, तो ये वैसे ही है। इसमें कोई सवाल या कंफ्यूजन किसी को?
No sir. Sir यहाँ पे एराइल ग्रुप अटैच हो सकता है ether में?
बिल्कुल हो सकता है,
Okay sir.
ठीक है। अच्छा, इसके नॉमेनक्लेचर्स पर मैं अभी नहीं जा रहा, इसकी मैं प्रिपरेशन पहले पढ़ा रहा हूं आप लोगों को, और नॉमेनक्लेचर हम जो अगली हमारी क्लास होगी ना साढ़े सात वाली, उसके अंदर देख लेंगे, वो जरा ज्यादा बेहतर रहेगा।
सिर्फ उसमें नॉमेनक्लेचर ही डिस्कस कर लेंगे तो पूरा हमें प्रॉपर टाइम मिल जाएगा। अच्छा जी, अब हम जो फैमिली, इस फैमिली का जो कंपाउंड सिलेक्ट कर रहे हैं फॉर स्टडी पर्पस, वो है diethyl ether. हमारे कोर्स में diethyl ether की पढ़ाई है, जैसे हर फैमिली का एक एक कंपाउंड हमने सिलेक्ट किया, उसकी प्रिपरेशन वगैरह पढ़ी है। तो हमारे पास diethyl ether है। फॉर्मूला क्या है इसका? C two H five O C two H five. अच्छा जी, अब इसके बारे में इसका सबसे पहले I U P S C name, इसको हम ईथ ऑक्सी ईथेन कहते हैं, ठीक है। अच्छा, ये लिक्विड होता है और पाकिस्तान में तो लिक्विड ही होगा क्योंकि इसका बॉइलिंग पॉइंट 40 डिग्री सेल्सियस होता है बेटा। तो आपको पता है कि नॉर्मली कराची के अंदर जो हमारा टेम्परेचर है वो 40 अबव ही होता है, 2-4 महीने तो 40 के आसपास ही होता है, तो इट विल बी बॉइल्ड और वेपोराइज। अच्छा, अगर सॉलिड भी है, फॉर एग्जांपल टेम्परेचर सर हमारा अभी 38 है, तब तो ये बॉयल नहीं होगा बेटा। टेम्परेचर 38 पर बॉयल नहीं होगा, और ठीक है मैं मान लेता हूँ, लेकिन टेम्परेचर 38 के ऊपर ये अपने बॉइलिंग पॉइंट के इतना करीब होगा कि ये एक हाईली वेपोराइज लिक्विड होगा। ये भी तो सोचो कि ये हाईली वेपोराइज तो होगा, ज्यादा देर तक लिक्विड में सस्टेन ही नहीं कर पाएगा ये, ठीक है। तो इसलिए हम इसे लिक्विड ही कंसीडर कर रहे होते हैं नॉर्मल टेम्परेचर्स पर। और 40 के अगर आसपास का रूम एटमॉस्फेयर है तो ये फिर वेपर्स या गैस की सूरत में हमें मिल रहा होता है। अब इसकी प्रिपरेशन देख लेते हैं। पहले इसको बनाना कैसे जाए, बनाया कैसे जाएगा वो देख लेते हैं। जैसा कि हम, हमारी बात हो चुकी है कि दे आर अल्कोहल डेरिवेटिव्स, तो इथाइल अल्कोहल का इस्तेमाल कर सकते हैं by using H two S O four, ethyl alcohol, और एच टू एस ओ फोर की मदद से इसे बनाया जा सकता है। देख लीजिए कैसे। अगर हम इथाइल अल्कोहल का रिएक्शन कॉन्सेंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड के साथ करते हैं, अच्छा इसको एक्सेस में लेना है, तो आपके पास ether फॉर्म होता है। इसको एक्सेस में लेने की वजह यह है कि सल्फ्यूरिक एसिड हमने कॉन्सेंट्रेटेड डाला हुआ है, तो अगर हम इसको कम मिकदार में लेंगे तो वो रिएक्शन जो है ना उस, जैसे कह सकते हैं ना कि उस टेंडेंसी से नहीं करा पाएगा, वो सिर्फ एक मॉलिक्यूल में से वाटर रिमूव कर देगा और वो आपको ईथीन बना देगा। याद कर लो बीटा एलिमिनेशन रिएक्शन, ठीक है ना, तो वो इसको रिमूव करके ईथीन बना देगा। आपको इसको एक्सेस में लेना पड़ेगा ईथीन ना बनाने के लिए। अगर आपको ether बनाना है तो अल्कोहल एक्सेस में लेंगे, और अगर आपको ईथीन बनाना है तो अल्कोहल लिमिटेड अमाउंट में लेंगे, तो ईथीन बन जाएगा। तो मैकेनिज्म में आप लोगों को समझ में भी आ रहा होगा, मेरे ख्याल से मुश्किल नहीं होगा। फिर भी हम इसको एक्सपेंड करके लिख देते हैं ताकि थोड़ा सा बेहतर अंडरस्टैंडिंग डेवलप कर सकें आप लोग।
सर ये अल्कोहल के केमिकल रिएक्शंस में आपने पढ़ाया था ना?
मुझे याद नहीं है बेटा, I guess पढ़ाया हो। मसला ये है कि याददाश्त इतनी अच्छी है हमारी कि हमें याद ही नहीं रहता कि हमने क्या पढ़ाया क्या नहीं पढ़ाया। अब देखो इसके अंदर ये एक मॉलिक्यूल में से H और एक मॉलिक्यूल में से OH निकलेगा, तो फिर ये आपके पास वाटर बनेगा, और दूसरी जानिब C two H five O, इसके पास बॉन्ड वैकेंसी क्रिएट हुई है, ये इधर से सी टू एच फाइव को जोड़ देगा, ठीक है। तो ये आपके पास diethyl ether बन गया। अब दूसरे तरीके पर आ जाएं कि इसको बनाने का दूसरा तरीका क्या है। अच्छा, ये भी इथाइल अल्कोहल की मदद से है, ठीक है, लेकिन इसमें हम सो, सोडियम मेटल का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। इसमें हम सल्फ्यूरिक एसिड का इस्तेमाल नहीं कर रहे, बल्कि इसमें सोडियम मेटल का इस्तेमाल कर रहे हैं। अच्छा, इस रिएक्शन का नाम भी है हमारे कोर्स में, चूंकि इसका नाम लिखा हुआ है इसलिए हमें इसको नाम से भी पता होना चाहिए। इसको हम विलियमसन सिंथेसिस कहते हैं, ठीक है ना। नाम इसलिए क्योंकि अगर नाम से एमसीक्यू या कोई रिएक्ट मतलब कोई सवाल पूछ लिया जाए तो हमें पता हो कि बात किस चीज की हो रही है, क्योंकि नाम दिया हुआ है, अगर नाम नहीं दिया होता तो हम भी नहीं बताते आपको। तो इसमें आपने अल्कोहल लिया, C two H five O H two molars, इसका रिएक्शन आपने कराया है सोडियम मेटल के साथ, तो नतीजे में आपके पास बन गया C two H five O N A, hydrogen release हुआ, ठीक है, एच टू गैस रिलीज हो गई आपके पास। ये पहला स्टेप है, क्योंकि अल्कोहल में जब भी सोडियम डाला जाता है तो वो हाइड्रोजन रिलीज करता है, और ये प्रिपरेशन आप लोग चैप्टर टू में भी पढ़ चुके हो और इससे प्रीवियस टॉपिक्स में भी इस तरह का रिएक्शन ऑलरेडी आप पढ़ चुके हो। अब ये जो आपके पास सॉल्ट बना है सोडियम ईथ ऑक्साइड इसे कहा जाता है, देन ये सोडियम ईथ ऑक्साइड को आप रिएक्ट कराते हो इथाइल क्लोराइड के साथ, C two H five C L. अब मतलब अब तक तो शायद ये बात याद हो जानी चाहिए आप लोगों को कि alkalis are very very attractive towards halogens, तो वो अपना पाथवे बनाएगा, क्लोरीन को जाएगा और इधर क्लोरीन के लगते ही NaCl बनेगा, ठीक है। अच्छा, अब इधर क्या बच गया आपके पास, इधर बच गया C two H five that is of negative charge, ठीक है। मैं इधर से ऑक्सीजन को गैप दे दूं वरना मिक्स लग रहेगा, ठीक है। ये, ये नेगेटिवली चार्ज है इधर, ठीक है, सोडियम पॉजिटिव था तो ये नेगेटिव चार्ज होगा ऑब्वियसली, और इधर अगर क्लोरीन नेगेटिव था तो ये सी टू एच फाइव जो होगा आपके पास ये पॉजिटिवली चार्ज होगा, तो फिर ये दोनों आपस में अट्रैक्ट हो जाएंगे एंड आपके पास C two H five C two H O C two H five बन जाएगा, जिसे आप कह रहे हो diethyl ether. इसमें कोई सवाल बेटा किसी को?
No sir.
ठीक है, अच्छा अब आ जाइए नंबर थर्ड। तीसरा है आपके पास, आप इथाइल क्लोराइड का इस्तेमाल करें बाय सिल्वर ऑक्साइड, ठीक है। सिल्वर ऑक्साइड का रिएक्शन कराएं आप इथाइल क्लोराइड के साथ, तो ये आपके पास बन जाएगा diethyl ether. देख लीजिए two C two H five C L, इसका रिएक्शन आपने कराया ए जी टू ओ के साथ, इसको आपने हीट किया तो ये बन गया C two H five O C two H five, अब और टू ए जी सी एल। इसका मैकेनिज्म समझना है तो इसमें क्या हो रहा है भाई, देखो सीधी सी बात है, सी टू एच फाइव और सी एल ये रिएक्ट कर रहे हैं ए जी टू ओ के साथ, सही है। अब हो क्या रहा है, हो ये रहा है कि ये ए जी सी एल आपस में, क्योंकि halogens and metals are very very attractive towards each other, ये दोनों आपस में बॉन्ड कर रहे हैं, ये बन रहा है बेटा टू ए जी सी एल। अब इधर से बॉन्ड टूट रहा है तो दो ऑक्सीजन की दोनों वैकेंसीज वैलेंसीज खाली हो रही हैं और इन दोनों इथाइल्स की भी, तो ये दोनों इथाइल्स अल्टीमेटली इसके साथ रिएक्ट कर जाएंगे। बेटा बात समझ में आई?
Yes sir.
Yes sir.
अच्छा जी, अब इसके रिएक्शंस की बात कर लें। अच्छा जी, अब बात कर रहे हैं हम बेटा reactions of diethyl ether. तो सबसे पहला जो इसका रिएक्शन है वो ऑक्सोनियम आयन की फॉर्मेशन है, फॉर्मेशन ऑफ ऑक्सोनियम आयन। अब सबसे पहले तो हमें ये समझना पड़ेगा कि व्हाट इज ऑक्सोनियम आयन, तो पहले हम वो देख लेते हैं। When, when oxygen is positively charged जब ऑक्सीजन पॉजिटिवली चार्ज हो और and is bonded to three atoms, वो तीन एटम्स के साथ बॉन्डेड भी हो, तो फिर उसे हम ऑक्सोनियम आयन कहते हैं। ठीक है, अब देख लीजिए कि ये होता किस तरीके से है। इसमें हम डाई diethyl ether का रिएक्शन करवाते हैं HCl के साथ। अच्छा, ऑक्सीजन के पास इलेक्ट्रॉन के दो लोन पेयर्स अवेलेबल होते हैं। अच्छा, यहाँ पर ये पार्शियल पॉजिटिव है, ये पार्शियल नेगेटिव है। जब दोनों में रिएक्शन होता है तो जो ऑक्सोनियम आयन की फॉर्मेशन है वो कुछ इस तरीके से होती है कि C two H five O C two H five और एक तरफ आ जाता है H। इसे कहते हैं हम ऑक्सोनियम क्लोराइड, और क्लोरीन इसके साथ जुड़ जाता है, ये पूरा कंपाउंड पॉजिटिव होता है। इसे हम कहते हैं डाई इथाइल ऑक्सोनियम क्लोराइड। ये कंपाउंड है। अगर इसमें से मैं सिर्फ इस हिस्से की बात करूं तो ये कहलाता है ऑक्सोनियम आयन। ठीक है, ये बात समझ में आ गई बेटा? अब इसके रिएक्शन को अगर मतलब मैकेनिज्म वाइज मैं आपको समझाऊं तो देखो होता कुछ इस तरीके से है कि यहाँ पे बॉन्ड ब्रेकिंग जो है ना वो होती है और इसमें H पॉजिटिव अलग होता है एंड क्लोरीन नेगेटिव अलग होता है। अब वी नो वेरी वेल के ऑक्सीजन के पास अगर लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है तो ये ऑक्सीजन अपने इन लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स का फायदा उठाकर easily coordinate covalent bond form कर सकता है। ठीक है, तो दरअसल ये हाइड्रोजन के साथ ना अपना एक कोऑर्डिनेट कोवेलेंट बॉन्ड फॉर्म कर लेता है, जिसकी वजह से ये पूरा आयन जो है वो आपके पास पॉजिटिवली चार्ज हो जाता है। अच्छा, पॉजिटिवली चार्ज इसको देखकर ये जो क्लोरीन जिसके ऊपर नेगेटिव चार्ज है, जो इसका लालची हुआ हुआ है, जिसके ऊपर नेगेटिव चार्ज है, वो क्लोरीन देन इस सी टू एच फाइव, इस पूरे ऑक्सोनियम आयन के साथ, सिर्फ सी टू एच फाइव नहीं बोलूंगा, इस पूरे ऑक्सोनियम आयन के साथ बॉन्ड करके डाई इथाइल ऑक्सोनियम क्लोराइड नाम का एक कंपाउंड फॉर्म कर लेता है। It is as simple as that. ठीक है बेटा, समझ गए?
बेटा बात समझ में आ गई?
Yes sir.
सर तो इस तरह से हम कीटोन भी बना सकते हैं ether से, अगर हम हाइड्रोजन की जगह कार्बन को करवा दें, बॉन्ड बनवा दें ऑक्सीजन के साथ।
बेटा उसके लिए कार्बन को पॉजिटिवली चार्ज मतलब इलेक्ट्रॉन लॉस्ट होना जरूरी है, और कार्बन की टेंडेंसी है नहीं कि वो कोऑर्डिनेट कोवेलेंट कंपाउंड फॉर्म करे। असल में कोऑर्डिनेट कोवेलेंट कंपाउंड ना कुछ खास एलिमेंट्स और कुछ खास एटम्स ही फॉर्म कर सकते हैं, सब नहीं फॉर्म कर सकते। ये एक इशू है, ठीक है।
Yes sir.
अच्छा जी, तो बाकी बात बेटा आपसे, अच्छा आपने, आपने ऑक्सोनियम आयन की प्रिपरेशन देख ली कि ऑक्सोनियम आयन कैसे बनता है। अब इसका जो diethyl ether का जरा एक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन देखिएगा, क्योंकि दोनों तकरीबन एक जैसे हैं, थोड़ा सा फर्क आ जाता है। अ, जब हम हेलोजन एसिड के साथ रिएक्शन कराते हैं ना, तो क्लोरीन और ब्रोमीन की सूरत में तो डाइथाइल ऑक्सोनियम क्लोराइड और ब्रोमाइड ये फॉर्म करता है, लेकिन आयोडीन की सूरत में ना थोड़ा सा मामला अलग है। आयोडीन की सूरत में अगर मिसाल के तौर पे हम diethyl ether का रिएक्शन,
गिरोगी इधर आओ, गिलो।
निमरा बेटा माइक बंद करो, इसमें ये पार्शियल पॉजिटिव और पार्शियल नेगेटिव होता है। अच्छा, जब इनिशियली रिएक्शन होता है तो ये उसी की तरीके से, अ, यहाँ पर ऑक्सोनियम आयन ही प्रिपेयर करता है, मतलब ऑक्सोनियम कंपाउंड ही प्रिपेयर करता है। ये आपके पास पॉजिटिव और आयोडीन नेगेटिव, लेकिन ये कंपाउंड आयोडीन के लार्ज साइज की वजह से अनस्टेबल होता है और इस वजह से ये फर्दर डिकम्पोजिशन का शिकार हो जाता है। अच्छा, फर्दर डिकम्पोजिशन में क्या होता है? फर्दर डिकम्पोजिशन में ये जो आई है ये एक सी टू एच फाइव को निकाल कर, मैं इसको यहाँ से कंटिन्यू कर रहा हूँ आगे, ठीक है, ये फर्दर एक सी टू एच फाइव को निकाल कर सी टू एच फाइव आई बना देता है, नेगेटिव और ये पॉजिटिव। अच्छा, एट द सेम टाइम जब ये बॉन्ड यहाँ से टूटता है तो ऑक्सीजन के पास जो बॉन्ड की कमी क्रिएट होती है ना, इसकी वजह से जो इसने, अ, इस आयोडीन, सॉरी, इस हाइड्रोजन के साथ यहाँ पर अपना एक बॉन्ड, इसने कोऑर्डिनेट कोवेलेंट बॉन्ड फॉर्म किया हुआ होता है, ये इसको मतलब, अ, जो है ना कोवेलेंट में कन्वर्ट कर लेता है।
ठीक है, इसको कोवलेंट में कन्वर्ट करता है क्योंकि ये बॉन्ड टूटता है, इसकी वजह से यहाँ का जो इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन होता है वो इस हाइड्रोजन पर शिफ्ट होता है, नतीजतन यहाँ पर आपके पास एल्कोहल बन जाता है। तो ये आयोडीन की सूरत में एल्कोहल बन रहा होता है। बस एक ये छोटी सी बात हमारी रह गई थी। इसमें कोई सवाल या कंफ्यूजन किसी को है तो पूछ लीजिए, वरना हम आगे चलें। आगे चलूं?
Yes.
Yes sir.
ठीक है। अच्छा, अब हमारे पास जो टॉपिक है बेटा वो है nomenclature of ether का। इसका नॉमेनक्लेचर देख लीजिए बेटा किस तरीके से होता है। तो सबसे पहले तो मैं थोड़ी सी जगह बना लूं। अच्छा जी, देखिए बेटा वही बात आती है कि ether के नाम लिखने के भी दो तरीके, एक आपके पास कॉमन नेम होता है और दूसरा आपके पास आईयूपीएसी नेम होता है। तो देख लीजिए कॉमन नेम किस तरीके से लिखा जाता है और आईयूपीएसी नेम किस तरीके से लिखा जाता है। अच्छा, कॉमन नेम के लिए इसको अल्काइल ether का नाम दिया जाता है। कॉमन नेम अगर होता है तो अल्काइल ether लिखा जाता है, और आईयूपीएसी नेम में इसे हम एल्कोक्सी अल्केन क्या कहते हैं। ठीक है। अच्छा, अभी बात समझ नहीं आई होगी लेकिन एग्जाम्पल दूंगा तो समझ में आएगी। जैसे C H three O C H three. अब अगर इसका कॉमन नेम लिखना चाहूं मैं तो कॉमन नेम क्या आएगा? अल्काइल ether. लेकिन यहां पर तो दो अल्काइल है सर, तो बेटा डाई अल्काइल कर लो। अच्छा, कौन सा अल्काइल है? दोनों एक ही है, मिथाइल, तो ये हो जाएगा dimethyl ether, ये इसका कॉमन नेम है। ठीक है। अब आईयूपीएसी नेम सर इसका क्या होगा बेटा? एल्कोक्सी अल्केन, यानी कि इन दोनों में से जो छोटा अल्काइल ग्रुप हो उसके साथ आप एल्कोक्सी करेंगे और दूसरे वाले को आप अल्केन ले लेंगे। अब दोनों तरफ, तरफ यहाँ पर जो अल्काइल है वो एक जैसा ही है, तो आप किसी को भी ऑक्सीजन के साथ एसोसिएट करें, किसी को भी अलग ले लें। तो इसको मैं ऑक्सीजन के साथ एसोसिएट कर रहा हूं तो इसका नाम क्या हो जाएगा? मीथ ऑक्सी, यानी कि मैंने इस पार्ट का नाम, इस पार्ट का नाम मीथ ऑक्सी रख दिया। अब ये क्या बचा है मेरे पास? मीथेन, सिंपल। अच्छा, किसी के जहन में सवाल आ रहा होगा सर मीथेन तो सी एच फोर होता है, बेटा सी एच फोर हो नहीं सकता ना ये, क्योंकि एक बॉन्ड इसका जो है वो ऑक्सीजन के साथ बना हुआ है, ठीक है। तो मीथ मतलब वन कार्बन को इंडिकेट करता है मीथ, और एन मतलब सारे बॉन्ड सिंगल हैं, वो ये इंडिकेट करता है, अल्केन को इंडिकेट नहीं करता वो, ठीक है। अच्छा आगे चलते हैं।
बट सर यहाँ तो एक बॉन्ड बना हुआ है ना उनके साथ, तो सिंगल कैसे हुआ?
सिंगल ही है ना बेटा, इस ऑक्सीजन के साथ कार्बन का, कार्बन के देखो ना सारे बॉन्ड सिंगल हैं, ये ये कह रहा हूं मैं।
ओके।
अच्छा जी, अब हमारे पास एक और स्ट्रक्चर है, देख लेते हैं। ठीक है जी, कॉमन नेम बताइए बेटा, कॉमन नेम बताइए।
One propyl one ethyl ether.
नहीं, कॉमन नेम में नंबर्स नहीं आते ना, बस propyl ethyl, ethyl propyl ether, पहले छोटा वाला
Okay sir.
Ethoxyethane.
Ethyl propyl ether, ये हो गया कॉमन नेम, ठीक है। अच्छा, मुझे अभी आईयूपीएसी नेम की आवाज आई किसी की, तो ये आप इसको, हाँ आईयूपीएसी में इसको नंबरिंग कर सकते हो, वन वन कह दो इसको, मतलब यहाँ पर वन ईथ ऑक्सी, छोटे वाले को ईथ ऑक्सी और बड़े वाले को अल्केन का नाम दे दो प्रोपेन, सिंपल, ठीक है
सर
जी बेटे।
सर ये आईयूपीएसी नेम वाला एक और दफ़ा समझाते हैं।
बेटा अभी मजीद मैं समझा रहा हूँ, अगर समझ में आ जाता है तो ठीक है, नहीं आता तो बताना, फिर रिपीट रिपीट कर दूंगा, ठीक है। निमरा बेटा, ये किस बच्चे को गोद में लेके बैठ गई हो तुम क्लास लेने के लिए? कौन है निमरा?
सर भांजी है।
तो उसको गोद में लेके क्यों बैठी हो बेटा क्लास लेने? उसको समझ में आ रही है केमिस्ट्री?
सर मैं बैठी थी, वो मेरे पास आ गई है और ना मेरे मैं, मैंने जो क्लिप लगाई ना उसको खींच रही थी, तो उस पर बोल रही थी बैठ जाओ।
वही तो बोलूं, केमिस्ट्री तुम्हें समझ नहीं आ रही, उस बेचारी को कहाँ से समझ में आएगी?
फिर छोड़ नहीं, वो केमिस्ट्री पढ़ भी नहीं रही, वो अपना कुछ और खेल ही रही है।
अच्छा चलो सही है। अच्छा भाई जरा कॉमन नेम बताइए इसका।
Methyl isobutyl ether.
Very good, methyl isobutyl Iso butyl ether. अब वो बताइए IUPAC name.
One methoxy butane.
Butane के लिए बेटा नहीं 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 नहीं, इसका नाम होगा one methoxy two methyl propane.
आइसोब्यूटेन होगा।
Propane.
Two पे मिथाइल है ना। अच्छा एक मिनट जरा मुझे देना यार, मैं एक रूल को मिक्सअप कर रहा हूँ, मैं उसे चेक कर लूँ। कहाँ गया, कहाँ गया।
सर ये आइसोप्रोपाइल नहीं होगा?
हम्म, अच्छा अब यहाँ पर एक मिनट मुझे बस नेहा रुकना बेटा। ये देखो यहाँ पे आपकी किताब में एक एग्जाम्पल दी हुई है जिसमें मिथाइल पहले दिया हुआ है और ईथॉक्सी प्रोपेन बाद में दिया हुआ है, लेकिन आप इंटरनेशनल लेवल की बुक्स उठाकर देखोगे ना तो वहां पर मीथॉक्सी पहले लिखते हैं, मिथाइल बाद में लिखते हैं। तो अगर हम बुक के अपने स्टैंडर्ड को फॉलो करें, मतलब वैसे तो इंटरनेशनली ये चीज है तो मैं आपको ये बता देता हूँ, लेकिन बुक वाला जो है उसके मुताबिक इसका नाम होना चाहिए था two methyl one methoxy propane. आपकी बुक के मुताबिक इसका नाम ये होना चाहिए था। अच्छा नंबरिंग कैसे करते हैं, जहां पर आपके पास जो साइड कार्बन की बड़ी होती है ना उधर आप लॉन्गेस्ट कार्बन चेन बनाते हो और फिर नंबरिंग वहां से करते हो जहां से आपके पास ऑक्सीजन करीब आ रहा हो, तो वन टू थ्री इस तरीके से आप इसको कर लेते हो, ठीक है। अच्छा आइजो का नाम यहाँ पे क्यों नहीं दे रहे सर? बेटा आइजो का नाम हम कॉमन में दे रहे हैं ना, आइजो ब्यूटाइल इसको ऑलरेडी कह रहे हैं, इस वजह से हम आईयूपीएसी में इसको आयु आइजो नहीं कह रहे, बल्कि आई आई और आईयूपीएसी में तो हम आइजो वगैरह कहते भी नहीं है, अमूमी तौर पे हम आईयूपीएसी में प्रॉपरली ब्रांचेस वगैरह बता रहे होते हैं, तो इसलिए इसकी जरूरत नहीं होती। क्लियर हो गया है सबको ये? नेहा?
Yes sir.
Yes sir.
Okay. Maliha तुम्हें समझ में आया बेटा?
सर थोड़ा थोड़ा समझ में आ गया, लेकिन आपने वन मीथ ऑक्सी लिखा ना तो ये समझ में नहीं आया।
बेटा वन मीथॉक्सी इसको इसलिए कह रहा हूं क्योंकि देखो ये जो ऑक्सीजन जुड़ा है ना, ये मीथ का मतलब देखो ऑक्सीजन के दोनों साइड पर अल्काइल ग्रुप है, एक साइड पे आपकी ब्रांच है, एक साइड पे आपका Functional group माना जाता है। अच्छा जो लंबा है ना, जो बड़ा है वो फंक्शन, वो आपके पास ब्रांच है, मतलब मेन चेन है, और जो छोटा वाला है वो Functional group है। तो ये मेरे पास जो मीथ, मतलब ये वाला जो सी एच थ्री है, इसको मैंने मीथ लिया और इस, क्योंकि इसके साथ ऑक्सीजन लगा है तो इसको मैंने कहा मीथ ऑक्सी। अच्छा वन क्यों कह रहा हूं, क्योंकि ये मेन चेन के नंबर वन कार्बन पे लगा हुआ है, दैट्स वाई,
सही है सर।
ठीक है। अच्छा जी।
अब जी बेटा।
सर? सर ऊपर वाले एग्जांपल में समझा दें कि वो वन इथॉक्सी कैसे हुआ है।
एक मिनट बेटे, ये मैं स्ट्रक्चर लिख लूं फिर आपको बता देता हूँ। ये वाला बेटा, ये वन ईथॉक्सी ऐसे हुआ क्योंकि जब देखो चेन आप यूं बनाओगे ना, इसकी लॉन्गेस्ट कार्बन चेन ये होगी तो नंबर वन यहीं आएगा। ऑक्सीजन के पास वाला जो कार्बन होता है वन वो होता है, तो इथाइल ये छोटी ब्रांच है तो ईथ ऑक्सी कहाँ पे लगा हुआ है, वन कार्बन पे लगा हुआ है। ये इस तरीके से हुआ। क्लियर?
सर अल्फाबेटिक ऑर्डर भी फॉलो करेंगे ना, इथाइल प्रोपाइल मिथाइल वगैरह में?
Okay sir.
हाँ, जब आ, उसमें आएंगे आप, क्या नाम है, देखो क्या कह रहा था भूल गया।
ओके सर। मैं कॉमन नेम क्या पूछ रहा था।
ओके चलिए जी, अब इसका कॉमन नेम बता दीजिए और आईयूपीएसी भी। क्या होगा कॉमन नेम?
Neo pentyl isobutyl ether.
हम्म, इसका कॉमन नेम जो आ जाएगा वो आ जाएगा आपके पास आइसोब्यूटाइल, आइसोब्यूटाइल पहले छोटा वाला, ठीक है, और फिर बड़ा वाला नियोपेंटाइल और ether. सही है। अब आ जाते हैं आईयूपीएसी नेम पर, तो लॉन्गेस्ट कार्बन चेन आपके पास ये होगी बेटा, सही है, वन टू थ्री, और ये आगे आपके पास पूरा का पूरा ब्रांच में चला जाएगा। लेकिन अब यहां पर मैं आइजो लगाऊंगा, ठीक है, क्योंकि ये सिंपल ब्यूटाइल नहीं है। ये अगर सिंपल ब्यूटाइल होता तो चार कार्बन सीधे सीधे लगे हुए होते, यानी कि जब हमारे पास ब्यूटाइल का डिकम्पोजिशन इस तरीके से हुआ हुआ होता है तो हम उसे ब्यूटाइल मान लेते हैं, ब्यूटाइल कह देते हैं। लेकिन अभी ये ब्यूटाइल नहीं है बेटा, ये अभी आइसोब्यूटाइल हुआ हुआ है। ये समझ में आ रही है वाली बात जो मैं कर रहा हूँ?
Yes sir.
ठीक है।
तो इसका नाम क्या बनेगा? इसका बनेगा वन आइजो ब्यूटॉक्सी, बल्कि नहीं, आपको बुक के अकॉर्डिंग जाना है ना तो ब्रांचेस के नाम भी लिखने पड़ेंगे, क्योंकि आपकी बुक में ब्रांच का नाम वो पहले लिखने हैं। तो टू पे मिथाइल लगा है ना, तो ये हो जाएगा two comma two dimethyl one iso but oxy और तीन वो है, तो ये हो जाएगा आपके पास प्रोपेन। ठीक है बेटा, समझ गए ये वाली बात?
Yes sir.
कोई सवाल या कंफ्यूजन किसी को भी?
सर इसमें आपने दोबारा आइसो क्यों लगवाया जब आपने कॉमन नेम में आइसो लिख दिया है?
बेटा इसलिए मैंने आइजो लिया because I am, I want to indicate कि ये जो ब्यूटाइल है ना, ये आपके पास ये नहीं है। हम अगर सिर्फ ब्यूटाइल लिखते ना तो वो ब्यूटाइल इसका मतलब देता है। मुझे बताना था कि ये वाली चीज नहीं है, दरअसल ये वाली चीज है, तो इसलिए मैंने लफ्ज आइजो का इस्तेमाल किया है। अगर मैं ये
सर इसमें जो है जैसे आपने
तो सर इसको टू टू ब्यूटाइल भी तो नहीं लिख सकते हैं ना, आइजो नहीं लिखे।
बेटा टू ब्यूटाइल क्यों लिखेंगे इसको और टू ब्यूटाइल कैसे लिखेंगे?
आईयूपी मतलब सेकंड पे आ रहा है ना कार्बन, आईयूपीएसी में नंबर्स लिख।
नहीं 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 नहीं, वैसा कुछ नहीं करेंगे। इस साइड पर ये पूरा आपका Functional group कंसीडर होता है बेटा, ये पूरा का पूरा जो है ना आपके पास, ये पूरा का पूरा आपके पास Functional group कंसीडर हो रहा होता है जब नाम लिख रहे होते हो। तो इसलिए इसमें जो आईयूपीएसी रूल्स आप फॉलो करते हो ना, टू थ्री ये सब लगाकर, कभी भी Functional group में आपने ऐसा नहीं किया है कि बीच Functional group में आप पोजीशंस कहीं बता रहे हो जाके। हाँ, Functional group की पोजीशन जरूर बताते हो, वो हम यहाँ पे भी बता रहे हैं वन, लेकिन बीच Functional group में जाके तो कहीं भी हम पोजीशन नहीं बताते ना। ठीक है,
मतलब ओ के बाद जो पूरा है वो उसकी ब्रांच होगी, मतलब पूरा Functional group कहलाएगा।
जो छोटा है एक साइड पर बड़ा होगा, एक साइड पर छोटा होगा। जो छोटा है वो Functional group माना जाएगा, जो बड़ा है वो आपके पास चेन में आ जाएगा। सही है?
ओके।
सर
कोई सवाल मजीद? जी बेटा।
अगर दोनों तरफ बराबर हैं तो फिर?
बेटा दोनों तरफ बराबर हैं तो वो सबसे पहला केस मैंने वही बताया था, उसमें आपकी मर्जी है, आप किसी एक साइड को Functional group और किसी एक साइड को चेन मान लीजिए। और कोई सवाल बेटा किसी का? चलिए,
सर मुझे ये कॉमन नेम में बहुत ज्यादा कंफ्यूजन हो रही है, समझ नहीं आ रहा।
क्या प्रॉब्लम आ रही है बेटा कॉमन नेम में?
सर ये आइसोब्यूटाइल न्यू पेंटाइल ether ये मुझे समझ नहीं आ रहा।
बेटा अब देखो न्यू और आइजो मैंने तुम लोगों को चैप्टर नंबर एट में बताया था। अब अगर देखो याद नहीं है ना प्रीवियस चीजें तो ये गड़बड़ वाली बात है। आइजो का मतलब I want to indicate a isomer, so that is why मैं लफ्ज आइजो का इस्तेमाल करता हूँ, क्योंकि ये मेरे पास ब्यूटाइल होता है। ब्यूटाइल यानी कि सी फोर एच नाइन को जब हम डिकम्पोज करते हैं तो वो इस तरीके से टूटता है C H two, C H two, C H two, C H three में। लेकिन अगर मेरे पास डिकम्पोजिशन बजाय इस तरह होने के इस तरीके से हुई हुई है तो वो नॉर्मल ब्यूटाइल तो नहीं कहला सकता, क्योंकि उसका स्ट्रक्चर अलग है, इसका स्ट्रक्चर अलग है। तो उसको अलग करने के लिए हम आइजो का लफ्ज इस्तेमाल कर रहे हैं। अब रहा सवाल कि सर न्यू का क्या मतलब है। बेटा प्राइमरी कार्बन के दो तरह के स्ट्रक्चर्स हो सकते हैं, जिसमें प्राइमरी कार्बन इस तरह का स्ट्रक्चर शो कर रहा होता है, ठीक है, और प्राइमरी कार्बन इस तरीके का स्ट्रक्चर शो कर रहा होता है। यानी प्राइमरी कार्बन के साथ सेकेंडरी जैसा स्ट्रक्चर नजर आता है और प्राइमरी कार्बन के साथ टर्चरी जैसा स्ट्रक्चर नजर आता है। अगर प्राइमरी कार्बन के साथ सेकेंडरी जैसा स्ट्रक्चर नजर आ रहा है तो वो कहलाता है, उसको भी हम आइजो बुलाते हैं। और अगर प्राइमरी कार्बन के साथ टर्चरी जैसा स्ट्रक्चर नजर आता है तो उसको हम न्यू बोलते हैं। ये रहा मेरा प्राइमरी कार्बन बेटा जो Functional ग्रुप से जुड़ा हुआ है। अब इसके पीछे मुझे टर्चरी स्ट्रक्चर नजर आया, इस वजह से मैंने इसके साथ न्यू का लफ्ज इस्तेमाल किया। कुछ समझ में आया?
Okay sir.
बेसिक्स को थोड़ा सा याद करो, थोड़ा सा रिकॉल करो, क्योंकि देखो सीधी सी बात है बेटा, एक चीज अगर प्रीवियस चैप्टर में पढ़ी जाती है कोई, तो इसका मतलब ये होता है कि आगे कहीं ना कहीं उसका कुछ ना कुछ इस्तेमाल है। तो अगर वो चीज आपके जहन में नहीं है और एट द टाइम उसको रिकॉल करना, ये एक बड़ा मुश्किल मरहला होता है। एट द टाइम आप उसको रिकॉल भी कर लो। ये लीजिए, मैंने कुछ स्ट्रक्चर्स पहले से लिख के रखे हैं, क्योंकि मुझसे एक स्टूडेंट ने कहा कि वो बेचारे सुबह से आप लोग क्लास ले रहे हैं, मुझे ऐसा पता चला, तो आप क्लास कैंसिल कर दें। मैंने बोला क्लास तो कैंसिल नहीं होगी, मैं कोशिश करके उसे शॉर्ट जरूर कर सकता हूँ। तो इसलिए मैंने सारी चीजें, सारे स्ट्रक्चर्स पहले से ही बैठकर लिख लिए हैं ताकि टाइम कम से कम लूं, लेकिन समझाना फिर भी पूरी तरीके से ही है, लिहाजा समझाने में नो कॉम्प्रोमाइज। ओके, ये लीजिए भाई, ये स्ट्रक्चर आ गया सबसे पहले अब आपके सामने। अब मैं सिर्फ आईयूपीएसी लिखूंगा, कॉमन नेम नहीं लिखूंगा, ठीक है, क्योंकि अब मेरे पास स्ट्रक्चर्स बड़े-बड़े आएंगे। अब मैं सिर्फ आपको आईयूपीएसी बता रहा हूँ। देखिए, ऑक्सीजन की एक साइड पर छोटी चेन है, यानी ये Functional ग्रुप बनेगा, दूसरी साइड पे बड़ा है ना, तो इसका मतलब ये बनेगा मेन। ये आ गई लॉन्गेस्ट कार्बन चेन, नंबरिंग यहां से होगी वन टू थ्री फोर फाइव, दो ब्रांचेस हैं। हमारी बुक के अकॉर्डिंग नाम क्या बनेगा इसका, two comma three dimethyl ठीक है, उसके बाद वन पे लगा हुआ है ईथॉक्सी, ये रहा ईथॉक्सी पूरा आपके पास। और कितने कार्बन चेन में है? पेंटेन, पांच है। ये इसका आईयूपीएसी नेम होगा। हजम हुआ कुछ?
सर एक सवाल था।
जी बेटा।
सर जो लॉन्गेस्ट कार्बन चेन हम सेलेक्ट करेंगे वो उसी कार्बन से स्टार्ट होगी जो ओ के साथ लगा हुआ है।
यस डेफिनेटली,
अगर फर्ज करो, अगर भले वो लॉन्गेस्ट ना हो।
लॉन्गेस्ट ही बनेगी, बनानी ही लॉन्गेस्ट है आपको, और स्टार्ट वहां से करना है।
सर ये देखें ना, अगर जैसे सेकंड नंबर नंबर पे ऊपर जो है मिथाइल ग्रुप है, अगर वहाँ पे जो है पेंटाइल होता,
यहाँ पे
नहीं ऊपर वाले में
ये पेंटाइल होता यहाँ पर,
जी, तो फिर तो लॉन्गेस्ट कार्बन चेन यहाँ से बनती।
तो उसको मैं एक दो, हाँ सही है, फिर यू बन जाती। तो यूं अगर मैं चेन बनाता भी तो फिर ये मेरे पास पूरा ब्रांच होता और ये मेरे पास जो है वो Functional ग्रुप हो रहा होता, उसका कोई मसला थोड़ी है। चेन अभी भी नंबरिंग यहीं से स्टार्ट करूंगा, चेन स्टार्ट यहीं से करूंगा, चेन स्टार्ट यहां से करनी है, नंबरिंग यहां से करनी है, ये शर्त है। सही है?
Okay sir, okay sir.
अच्छा जी, अब यहां आ जाइए। तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, मुझे ये लॉन्गेस्ट कार्बन चेन समझ में आ रही है। देख लीजिए कोई और पॉसिबिलिटी तो नहीं है, क्योंकि मैंने अंधाधुंध स्ट्रक्चर्स बनाए थे तो मुझे भी नहीं पता कि मैंने सही क्या बनाया क्या गलत बनाया। यही आ रही है मेरे ख्याल से लॉन्गेस्ट पॉसिबिलिटी।
Yes sir.
एक ये ब्रांच है, एक ये ब्रांच है, तीन ब्रांचेस ये हैं, और फिर ये आपके पास Functional ग्रुप है। वन टू, सुनाए बेटा।
सर बात सुने, ऊपर सी एच थ्री से भी तो ले सकते हैं, नौ हो जाएंगी। वन वाले से ऊपर ले, नौ हो जाएंगी।
अरे हाँ सही है, क्या बात है, इसका मतलब निमरा का दिमाग चल रहा है। ये लो मिर्जा तुम्हारा वाला केस, आई गेस इसी को कह रहे थे,
Yes sir.
ये लो आ गया। मतलब अगर निमरा सही बता रही है तो इसका मतलब अभी तक मैंने जो भी समझाया है वो सही समझाया है, मैं ऐसा मान सकता हूँ, मेरे दिल को इत्मीनान हो गया। वन,
आप ये मेरी तारीफ करते हैं या कुछ और करते हैं, बता दें आप मुझे आज।
बेटा कसम खुदा की दिल से तारीफ करता हूं मैं।
फिर ठीक।
तब मुझे यकीन हो जाता है ना कि यार मेरा पढ़ाया हुआ बच्चों को समझ में आ रहा है और निमरा को समझ में आ रहा है तो इसका मतलब सबको समझ में आ रहा है। कोई मुझे अगर अब बोलेगा ना कि मुझसे समझ में नहीं आया तो मैं उसका सर तोड़ दूंगा।
अच्छा जी, अब यहाँ पर नाम देखिए बेटा, फोर इथाइल ये रहा, उसके बाद पहले एम आता है, हाँ थ्री और five, three comma five dimethyl, और फिर आ जाइए फाइव प्रोपाइल, फिर आ जाइए टू पे लगा हुआ है प्रोपॉक्सी, प्रोपॉक्सी टोटल नौ है, प्रोपॉक्सी नॉनेन। समझ गए बेटा नाम? बेटा नाम समझ में आ गया इसका?
यस सर।
ठीक है, चलिए जी, आहिस्ता आहिस्ता आपकी मुश्किलात में इजाफा करते जा रहे हैं, Functional group हम बढ़ाते जा रहे हैं, ब्रांचेस बढ़ाते जा रहे हैं बेसिकली। इसकी लॉन्गेस्ट कार्बन चेन क्या है? एक दो तीन चार पाँच छः सात, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, स्ट्रेट ही बनाइएगा भाई।
सर लेकिन लॉन्गेस्ट कार्बन चेन तो यहाँ इस तरफ C H two C H two और सी एच थ्री के बाद बन रही है ना।
जी बेटा बिल्कुल, लेकिन Functional group वाले कार्बन को चेन में शामिल करना लाजमी होता है। अगर आप यूं चेन बना दोगे तो फिर ये पूरा हिस्सा आपके पास काउंट ही नहीं होगा ना चेन में। That's why, is that clear?
Sir.
वैसे एक बात मैं आपको और बताता चलूं कि ऐसा स्ट्रक्चर पॉसिबल नहीं है, मतलब ऑर्गेनिक कोई ऐसा कंपाउंड एग्जिस्ट नहीं करता लाइक जिसमें आपके लॉन्गेस्ट कार्बन चेन ऐसी बन रही हो, ठीक है ना। तो ये जिसमें मैंने
सर तो आप क्यों पढ़ा रहे हैं?
बेटा मैंने तो मुझे मैं बेटा याद करके थोड़ी बैठा हूँ कि मुझे ये वाला स्ट्रक्चर कराना है, मैं तो आपको असाइनमेंट दे रहा हूँ ना, स्ट्रक्चर बनाना है तो आपको रूल बेसिकली मुझे समझाना मकसद है और कंपाउंड याद कराना मकसद थोड़ी है। अगर मेरा ये मकसद होता तो बेटा आप लोगों की पूरी जिंदगी गुजर जाएगी, आपको कंपाउंड याद नहीं होंगे। तीस करोड़ कंपाउंड है दुनिया में, कैसे याद करेंगे, इसलिए बेटे ठीक है। अच्छा भाई, अब ये आ गया आपके पास, तो one two three four five six seven. हाँ भाई क्या करें, पहले नाम किसका लिखें, क्लोरीन आयोडीन ब्रोमीन का या मिथाइल इथाइल का?
सर हेलाइड्स का।
मिथाइल इथाइल।
पहले मिथाइल इथाइल।
पहले मिथाइल इथाइल लिख लेते हैं, फिर हेलाइड्स लिख लेते हैं, ठीक है, अल्काइल्स लिख लेते हैं बेसिकली पहले। तो क्या आ रहा है, फोर पे इथाइल है, फोर इथाइल, ठीक है, फाइव और सिक्स पे मिथाइल है, five comma six dimethyl, two पे प्रोपाइल है, टू प्रोपाइल, अब आ जाइए हेलाइड्स पर। तो पहले ब्रोमीन फिर क्लोरीन।
वन टू पे।
नहीं नहीं नहीं, पहले ब्रोमीन बेटा, alphabetic order.
Okay okay.
Three bromo one comma two, यहाँ गंदगी ज्यादा हो गई, नीचे लिख लेता हूँ, डाइक्लोरो, फिर फोर पे आयोडो, और फिर आ जाएगा वन पर आपके पास, यार ये मैंने कुछ ज्यादा ही गंदगी यहाँ मचा ली है, गंदा सा लग रहा है मुझे, पता नहीं क्यों। इसको स्ट्रेट लाइन में लिखते हैं। Four ethyl, five six dimethyl और two propyl, three bromo, one comma two dichloro, ये अभी भी एक लाइन में नहीं आ रहा। हाँ जी, वन कॉमा टू डाइक्लोरो, और फिर आ जाइए फोर पे आयोडो, सारे हो गए। अब इसका नाम लिखना है कि वन पर है, और ये क्या है, one two three four five, five पर है। ये पेंटॉक्सी नहीं होगा, याद रहे, अभी यही चीज समझा रहा था थोड़ी देर पहले, ये होगा आइसोपेंटॉक्सी, क्योंकि पेंटॉक्सी होता तो सीधे सीधे C H two, C H two, C H two, C H two, C H three बना हुआ होता, ठीक है ना। ये वाली बात समझ में आई बेटा?
Yes sir.
तो ये हो जाएगा आइसोपेंटॉक्सी, और लास्ट में आ जाएगा सात कार्बन है तो हेप्टेन।
Yes sir.
ये एक कंपाउंड का नाम है, काफी बड़ा नाम हो गया इसका, ठीक है भाई।
हेप्टेन।
सर।
जी बेटे,
सर जब हमने अल्काइल हैलाइड्स की आईयूपीएसी नेमिंग करी थी तो हमने उसमें पहले हैलाइड्स को पहले लिखा था और फिर अल्काइल ग्रुप को।
हेलाइड्स को पहले लिखा था,
जी। तो यहाँ पे हम हैलाइड।
फिर अल्काइल ग्रुप्स को लिखा था।
Yes sir.
अच्छा एक मिनट चेक करते हैं। अच्छा भाई यहाँ पे देखिए थोड़ी सी गड़बड़ है, और गड़बड़ ये है कि हमें पहले चाहिए, हमारी बुक के मुताबिक हमें पहले हेलोजेंस का नाम लिख देना चाहिए, उसके बाद हम, अ, अल्काइल्स के नाम लिखें तो कोई मसले वाली बात नहीं है, लेकिन पहले हमें हेलोजेंस का नाम लिखना चाहिए। हमारी बुक ऐसा कहती है हमसे, तो हम ऐसा कर भी देते हैं।
ठीक है जी, मैं यहाँ थोड़ी सी जगह वगह बना लूँ। अच्छा जी, ये हो जाएगा आपके पास फिर उस हिसाब से थ्री पे ब्रोमो, ठीक है, और वन टू पे डाइक्लोरो, फोर पे आयोडो, इसके बाद फोर पे इथाइल। अच्छा ये चीज मुझे याद अभी किसी ने दिलाई थी, तो किसने दिलाई थी मुझे याद वैसे ही?
सर मैंने।
हम्म, थैंक यू मिर्जा। डाईमिथाइल, तुम्हारे लिए एक चॉकलेट पक्की, अगर कोचिंग फिजिकली ऑन हुआ तो।
Okay sir.
Five six dimethyl,
तो मुझे भी, मैंने भी तो बुक से बताया है।
क्या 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 क्या
चॉकलेट मुझे भी ना, मैंने भी बताया है बुक से।
बेटा तुम्हें चॉकलेट, फिर वही बात, तुम,
नहीं नहीं नहीं, छोड़ दे छोड़ दे।
तुम चॉकलेट भी गलाजत से खाओगी, सामने चलते हुए किसी गधे की पॉटी में लगा के चॉकलेट खाओगी, कोचिंग में सबको उल्टियां लग जाएंगी बेटा। अभी इतनी मुश्किलों से कोरोना सही हो रहा है थोड़ा थोड़ा करके, तुम ये गलाजतें फैलाना शुरू कर दोगी, पता नहीं कौन सी नस्ल का वायरस फैलेगा तुम्हारी इस गलाजत से। इसका तो ख्याल कर लो कम से कम।
सर रिकॉर्डिंग ऑन है।
ओ सॉरी, अब इसको मैं इरेज नहीं कर सकता और अनफॉर्चुनेटली मुझे डालना पड़ेगा। टू पे प्रोपाइल और इसके बाद आ जाइए वन पे पेंट ऑक्सी हेप्टेन। अब ठीक है, वैसे तुम पॉपुलर हो जाओगी, वैसे नाम ले लूं क्या?
यही तो। नहीं नहीं
<laughs>
सर वो बेचारी इसीलिए खामोश हो गई थी कि रिकॉर्डिंग ऑन थी, लेकिन आपने बोल दिया।
यार मुझे देखो, मुझे पर्सनली याद नहीं था
नहीं, आप हर रिकॉर्डिंग में जलील करते हैं। जो रिकॉर्डिंग सुनो, लास्ट में भी किया हुआ था।
यार, देखो पर्सनली मुझे याद नहीं था कि रिकॉर्डिंग ऑन है। मैं तो अपना नेचुरल हूं ना यार, मैं ऐसे ही हूँ, लाइक मैं नेचुरल बंदा हूँ, तो मैं बिल्कुल नेचुरल होकर तुमसे बात कर रहा था। मुझे क्या पता था कि यहाँ पे रिकॉर्डिंग मतलब ऑन थी और तुम इस तरीके से जलील हो रही हो माशरे में। मतलब
रिकॉर्डिंग को भी छोड़े, आप सारे बच्चे हैं आपके, इतनी क्या गंदा गंदा बोले आप।
बेटा मैंने तो सिर्फ वही बोला ना, वो हम गीता पे हाथ रख के सौगंध खाते हैं ना कि जो कहूंगा सच कहूंगा, सच के सिवा कुछ नहीं कहूंगा। ये देखो तुम्हारी मनहूस नजर लगी है, ये हैंग हो गया।
तो क्लास बस कर दें।
अभी नहीं, दो दो कम, दो नाम और बाकी हैं, वरना होमवर्क फंस जाएगा।
वो बच्चों को दे दें, बच्चे कर लेंगे।
तो आपने झूठा वादा किया था फिर।
तो वो वादा वफा नहीं हो सका, वो एक अलग बात है। वादा तो करा था ना मैंने, कोशिश तो मैंने फिर भी अपनी जानिब से की ना। सारा काम देखो पहले से लिख के बैठा हूं मैं, मतलब मैं तुम लोगों को पढ़ाने से 20-25 मिनट पहले से बैठा हुआ ये सब लिख रहा था। लाइक ये 20-25 मिनट कौन काउंट करेगा?
सर।
अच्छा एक काम करो, अभी ये मैं मीटिंग एंड कर रहा हूँ, जल्दी से जरा रिज्वाइन कर लो। 25 लोग इस वक्त क्लास में, दो स्ट्रक्चर्स रह गए जिसमें मुझे OH Functional group और डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड का केस समझाना है। ये समझ लो, उसके बाद ऑफ कर लेना, बस 10 मिनट और, जल्दी से ज्वाइन करो। अच्छा देखिए, अब इस स्ट्रक्चर में मैं एक साथ दो चार चीजें आपके सामने ले आया हूं। मतलब मैं हेलोजन भी ले आया, ब्रांचेस अल्काइल्स भी ले आया हूं, डबल बॉन्ड भी ले आया हूं और हाइड्रोक्साइल भी ले आया हूं। ठीक है भाई, तो सबसे पहले लॉन्गेस्ट कार्बन चेन की सिलेक्शन, क्या 10?
टेन कार्बन लॉन्गेस्ट चेन सी से ही नीचे की वाली साइड बनेगी।
हाँ बिल्कुल, वेरी गुड। सबसे पहले लॉन्गेस्ट कार्बन चेन सिलेक्ट करते हुए आपको एक बात का ख्याल रखना है कि डबल बॉन्ड सारे मेन चेन के अंदर आने चाहिए, बाहर ना जाएं। और ये वाला जो कार्बन इससे जुड़ा हुआ है, मतलब ether बना हुआ है, ये वाला कार्बन भी चेन के अंदर ही होना चाहिए। ठीक है, अब बाकी जो कुछ बचा आपके पास वो ब्रांच है। अच्छा एक बात है, अभी इससे पीछे पहले के लेक्चर्स में जब कीटोन और एल्डिहाइड्स की बात कर रहे थे, उसमें जब OH आ रहा था तो हम OH को वो इज्जत नहीं दे रहे थे जो OH डिजर्व करता है। हम वहां पर कार्बोनाइल को इज्जत दे रहे थे, Functional group के तहत मेन चेन में नाम उसी का ही दे रहे थे, ब्यूटन, ब्यूटानल, ब्यूटानोन, इस तरीके से। हाइड्रोक्साइल को अलग ही कर रहे थे। लेकिन हाइड्रोक्साइल इतना भी बेटा गिरा पड़ा नहीं है, कम से कम ether से जमाने में उसकी इज्जत ज्यादा है। तो यहां पर मेन चेन में नाम OL आना चाहिए। अच्छा अब किस तरीके से जरा देखिएगा। सबसे पहले नंबरिंग करनी है, तो नंबरिंग यहां से करेंगे क्योंकि यहां से हमारे पास O करीब आ रहा है। ठीक है, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। तो सबसे पहले हमें हेलाइड्स का नाम लिखना है, ब्रोमीन है और क्लोरीन है। चलिए जी शुरू हो जाइए। 6 पे क्लोरो है,
सिक्स पे ब्रो ये आएगा ना पहले।
sorry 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 my mistake. 6 पे ब्रोमो है, 5 पे क्लोरो है, सही है, ये दोनों फारिग हो गए। अब आ जाइए इन पर ब्रांचेस पर, तो 3 मिथाइल्स मुझे नजर आ रहे हैं, 3 comma 4 comma 8,
एट।
Tri methyl ठीक है, मिथाइल भी फारिग हो गया। अब एक दो तीन चार पांच छह सात, सात है, हेप, हेप्टॉक्सी नहीं कहूंगा क्योंकि हेप्टॉक्सी कहने के लिए C H two, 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 C H three की ब्रेकिंग होनी चाहिए थी, लेकिन यहाँ पे ब्रेकिंग थोड़ी दूसरे तरह से हुई हुई है, तो ये कहलाएगा बेटा थ्री हेप्टॉक्सी, नहीं सॉरी, थ्री आइसोहेप्टॉक्सी, ठीक है। उसके बाद दस आपके पास वो हैं चेन में, थ्री आइसोहेप्टॉक्सी डेकेन, नहीं, थ्री हाइड्रोक्सी डेक,
और दो डबल बॉन्ड भी तो हैं।
जी जी बेटा उसका हल निकाल रहे हैं ना, इसलिए मैंने डेकेन का जो आखिर का ए एन ई था वो मिटा दिया ना, तो मैं इसको कर रहा हूं थ्री आइसोहेप्टॉक्सी डेक फोर कॉमा सिक्स डाइइन, और उसके बाद OH भी लगा हुआ है ना, सेवन ओ एल। अल्कोहल के लिए अगर आपको याद हो, अल्कोहल में जब हम आईयूपीएसी नेम लिख रहे थे तो आखिर में अल्केन के ई को हटा के ओ एल लगा रहे थे, मीथानॉल, प्रोपानॉल, इथेनॉल, ब्रो-, अ, ब्यूटानॉल। तो ये देखो आखिर में O L, O L is indicating कि यहाँ पर ओ एच मौजूद है, ठीक है। डाइन इंडिकेटिंग के डबल बॉन्ड भी मौजूद है। अच्छा सर एक बात बताएं, अगर हम इसको लिखते हैं six bromo five chloro three four eight trimethyl three iso heptoxy four comma six dec diene और सेवन ऑल लिखते तब भी सही होता, मतलब हम फोर कॉमा सिक्स डेक डाइन लिख देते तो क्या सही होता? यानी कि आखिर में ऊपर तक, ऊपर का सारा यही रहता, आखिर में क्या हो जाता, ये हो जाता फोर कॉमा सिक्स डेक डाइन, तब भी ये सही होता, और स-, आखिर फिर मैं लिख देता सेवन ऑल, चल जाता। या फिर मैं ऐसे लिखता सेवन डेकॉल और फोर कॉमा सिक्स डाइन, तो भी चल जाता, कोई इशू नहीं है। ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है। मैं बेहतर ये समझता हूं, मतलब ये मेरी एक कॉमन प्रैक्टिस है कि जब एक ही चेन में, मतलब एक ही स्ट्रक्चर में एक से ज्यादा Functional groups आ जाते हैं ना, तो मेरी कोशिश होती है कि मैं मेन चेन की गिनती को अलग लिख दूं और सारे Functional groups को अलग लिख दूं। ऐसा मैं इसलिए करता हूं ताकि कोई भी फंक्शनल ग्रुप ना मुझसे नाराज ना हो। मतलब किस, क्या पता डबल बॉन्ड के दिल में ख्याल आए, अगर मैं डेका डाई अल्कोहल के दिल में ख्याल आए कि अगर मैं डेक डाइन लिख दूं कि ये जो डबल बॉन्ड था ये इसका सगा था, हम सौतेले थे इसलिए इसने हमें यहाँ पर जगह ना दी। इसी तरीके से क्या पता अगर मैं ऐसा लिखता तो उस वक्त डबल बॉन्ड के दिल में ख्याल आता कि ये अल्कोहल इसका सगा था, इसने इसको इसके साथ जोड़ा, हमें अलग कर दिया। तो इस फसाद के फसाद से बचने के लिए मैं क्या करता हूं, चेन अलग लिख देता हूं और सारे Functional group को अलग लिखता हूं। अब इससे क्या है, अब इससे सब खुश हैं, किसी को भी मसला नहीं है कि हमने उसको मेन चेन के साथ नहीं रखा। क्यों? क्योंकि कोई भी नहीं है। अब ये देखेगा अकेला है चेन, ये देखेगा चेन अकेली है, ये भी देखेगा चेन अकेला है, तो किसी को किसी से कोई लड़ाई नहीं। समझ गए बात बेटा?
सर ये लिविंग थिंग थोड़ी है।
बेटा फीलिंग्स तो होती है ना, ऑर्गेनिक कंपाउंड्स लिविंग
सर
इससे अच्छा इतना ख्याल ना हमारा कर लेते हैं।
कंपाउंड्स ही होते हैं। बेटा पूरे साल ही तो तुम लोगों का ख्याल किया है, थोड़ा तो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स का भी कर लेने दो।
सर बात सुने।
सुनाइए।
मेरा तो नहीं किया।
तुम्हारा तो कभी करूंगा भी नहीं, और मैं अभी बहुत सारा कुछ है जो मैं बोलना नहीं चाह रहा, मैं बता रहा हूं, बस बदबू आना शुरू हो गई, तुम्हारे मुंह खोला ही।
कंट्रोल कंट्रोल।
चलो बेटा, ये आपके ether के आईयूपीएसी नेम का होमवर्क है, जरा नोट कीजिए।
नीचे करें।
ले लिया स्क्रीनशॉट, पहला दूसरा,
जी।
ठीक है, आगे आ जाइए। थ्री फोर हो गया,
जी।
फाइव सिक्स
सर सब्र तो करें।
हाँ बहुत जल्दी हटा दिया आपने।
जी बोला बेटा उसके, जी बोला था निमरा ने, और तुम लोग तुम लोग का साबुन स्लो चल रहा है, कहां तक किया ये बताओ।
थ्री फोर का लेने दें।
हाँ ले लो ले लो, थ्री फोर ओके।
जी।
सर डबल और ट्रिपल बॉन्ड और Functional ग्रुप में Functional ग्रुप को इंपॉर्टेंस देते हैं ना,
किस चीज के लिए बेटा? फाइव सिक्स लीजिएगा
नम, नंबरिंग के लिए, नंबरिंग के लिए।
जी, Functional ग्रुप को देते हैं।
Okay sir.
फाइव सिक्स
ले लिया।
सेवन एट
नीचे करें।
नाइन टेन आगे चलूं,
जी।
चले।
यस।
11 12। खदीजा ये लीजिए आपकी फरमाइश बेटा, ट्रिपल।
सर इतनी ज्यादा फरमाइश नहीं की थी।
बेटा आप स्टूडेंट हैं मेरे सब, तो आप लोग के दिल की बात को रखना तो मेरे ऊपर लाजिम है ना। आप लोग एक मांगेंगे आपको 10 देंगे।
सर अभी जो लास्ट वाला आईयूपीएसी नेम किया है उसकी भाई स्क्रीनशॉट लेना था मेरे को।
खाने पीने की फरमाइश करो।
अ, लास्ट वाला जो मैंने करवाया,
जी जी।
ओके एक मिनट रुको।